तो आज के व्लोग में आप लोगों को दिखाने की कोशिश करेंगे याम्मा आरेक्स हंड्रेट का रिव्यू तो अभी फिलाल आप लोगों को दिखाएंगे आज याम्मा आरेक्स हंड्रेट और इसको गाउं में चलाएंगे और रागार के चलाएंगे बेखेंगे गारी का सब दिखाएंगे यह पूरा रिव्यू और इसको चला के दिखाएंगे और आप लोगों को दिखाएंगे कि इसका पावर कितना है और कितना चल सकता है यह गारी तो शुरू में यह रस्त का कॉंडिशन इस तरह सा है अब लोग देख सकते हैं बहुत ही खराब रस्ता है गाउं का रस्ता है तो यह रस्त में हम लोग अभी चल रहा है रस्त का कॉंडिशन अच्छा नहीं है और थोरा वारिश भी हो रहा है यह देख सकते हैं तो आप लोग तेखते रहिए और भरपूर भिलेश भीव का आनन्द आप लोग उठा सकते हैं इस वीडियो के मैध्यम से तो अभी श्रीलाल बारिश शुरू हो गया हम लोग पैट्र पाम तक जाने वाले थे तो बारिश के बज़े से हम लोग रास्ते पे रूख गया तो बारिश रूटन हैं सही थे त muffled से ने हम लोग देखते हैं तक बारिश लूखता धृख्या शुर्व भीविज़ा तुमयातट्र अधोत कि अभी ठोर बारिशंत तो उनोंग है है और अभी हम लोग तो फिलाल रास्ता का कोंडिशन बहुत खराब है यह डी कि रहे हैं नहीं कि दिक्कत नहीं आ रहा है यहां लोग देख सकते हैं रस्ता का कंडिशन वोग भी खराफ है और पूरा लुक्स चारो तरफ से देखाने की कोशिश करेंगे आप लोग देख सकते हो यह बहुत पुराना गारी है इसको थोड़ा मोडिफाइक करके बनाया गया है तो अभी भी यह बहुत राप्चिक चलता है तो बारिश की बज़े से जितना हो सका हमने आरेक संद्रेट का सब्सक्राइब लिया उसको चलाया खराब रस्ते में चलाया चलाया तो लग इतना पुराना बाइक है फिर भी कॉंडिशन बहुत अच्छा है तो आरेक संद्रेट तो गोल्ड है तो आस के लिए इतना ही ब्लोग में फिर मिलेंगे कोई नए जगा पे नए अदमी के साथ नए टोपिक पे बंदे मात्रम जय हिंद जय भारत